नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Engineerz Guide में। तो आज manganese ore india limited ने अपना job notification recruitment of management trainee and graduate trainee का यहाँ पे नोटिफिकेशन जो है इन्होंने पब्लिश किया है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि बी बीटेक एमबीए यहाँ पे एलिजिबल होने वाले हैं, ठीक है। साथ ही यहाँ पे GATE का स्कोर आपका नहीं चाहिए, कोई भी आप यहाँ पे GATE रिक्वायर्ड नहीं है कोई भी ब्रांच में इनका, लेकिन सेपरेट से एग्जाम होने वाला है और यहाँ पे इंटरव्यू कंडक्ट होगा। तो वीडियो सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोलूं कि ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे जैसे कि recruitment of graduate trainee and management trainee और मैनेजर सर्वे, तो MOIL जो कि manganese ore india limited आपका एक मिनी रत्न कैटेगरी 1 psu है मिनिस्ट्री ऑफ स्टील के अंडर में, तो ये अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन के द्वारा यहाँ पे ग्रेजुएट ट्रेनी और मैनेजमेंट ट्रेनी एंड मैनेजर ले रहे हैं। तो इंपॉर्टेंट डेट्स यहाँ पे क्या है, opening date for online registration जो है आपका फर्स्ट ऑफ मार्च है और last date it will be on your twenty first of March till midnight. बात करूं अगर क्वालिफिकेशन और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का, तो ग्रेजुएट ट्रेनी माइंस के लिए यहाँ पे आपका जो डिसिप्लिन रहेगा इट विल बी माइनिंग। तो यहाँ पे आपका बी बीटेक माइनिंग में होना चाहिए विद 60% मार्क और यहाँ पे आपका प्रोबेशन पीरियड जो कि 1 ईयर होगा उस टाइम पे आपको डीजीएमएस के द्वारा यहाँ पे गैस टेस्टिंग और फर्स्ट एड सर्टिफिकेट और 1 ईयर एक्सपीरियंस या फिर सेकंड क्लास यहाँ पे माइनर्स मैनेजर सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे लेके आना है। सेकंड यहाँ पे है आपका ग्रेजुएट ट्रेनी मैकेनिकल का, तो यहाँ पे B BTech mechanical with 60% mark. तो यहाँ पे मैकेनिकल के जितने भी अलाइड ब्रांचेस है वो भी यहाँ पे एलिजिबल है। ग्रेजुएट ट्रेनी इलेक्ट्रिकल, तो यहाँ पे बी बीटेक इन इलेक्ट्रिकल या triple E, electronics and telecommunication, power और इक्विवेलेंट भी यहाँ पे भर सकते हैं। तो ईटीसी और ईसीई वाले भी इलेक्ट्रिकल के अंडर आप फिल कर सकते हो। नेक्स्ट मैनेजमेंट ट्रेनिंग जियोलॉजी, तो यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट इन जियोलॉजी या अप्लाइड जियोलॉजी चाहिए विद 60% मार्क। तो ग्रेजुएट ट्रेनिंग प्रोसेस यहाँ पे आपका केमिकल, तीन ब्रांचेस है, केमिकल, मेटलर्जी और मिनरल प्रोसेसिंग। तो केमिकल के लिए B BTech in chemical, metallurgy के लिए B BTech in metallurgical engineering और मिनरल प्रोसेसिंग के लिए यहाँ पे आपका एमटेक चाहिए। मैनेजमेंट ट्रेनिंग मटेरियल्स, तो यहाँ पे ग्रेजुएट ट्रेनिंग सॉरी ग्रेजुएट होना पड़ेगा आपको कोई भी इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में। साथ ही यहाँ पे आपके पास एमबीए होना चाहिए मटेरियल मैनेजमेंट, या पोस्ट ग्रेजुएट में आपका डिप्लोमा होना चाहिए 2 years in material management. Management training contract management में यहाँ पे इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में आपका कोई भी बी बीटेक चलेगा। साथ ही यहाँ पे एमबीए इन फिनांस चाहिए आपका या मटेरियल मैनेजमेंट, या फिर 2 साल का आपका post graduate diploma in finance या मटेरियल मैनेजमेंट।
मैनेजमेंट ट्रेनी पर्सनल वेलफेयर, तो यहाँ पे पर्सनल में आपका PG degree in social work में होना चाहिए, ठीक है, या तो लेबर वेलफेयर या पर्सनल मैनेजमेंट में, या फिर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री या डिप्लोमा हो, ठीक है, मास्टर्स इन लेबर स्टडी या आईआरपीएम में, या एमबीए हो आपके पास पर्सनल मैनेजमेंट, एचआर या HRD. Management trainee finance and account, तो यहाँ पे आपके पास सीए, सी, आईसीडब्ल्यूए या सीएमए का डिग्री होना है। मैनेजर सर्वे यहाँ पे आपका जो है, तो यहाँ पे आपके पास ग्रेजुएशन होना चाहिए 60% मार्क, फिर आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए माइनिंग एंड माइन सर्वे में, ठीक है, ये फिर आपके पास यहाँ पे सर्वेयर सर्टिफिकेट ऑफ कॉम्पिटेंसी और minimum 2 years of work experience होना चाहिए आपका अंडरग्राउंड माइनिंग में, ठीक है। अभी यहाँ पे एक चीज बता दूं कि जिनका भी मार्क्स सीजीपीए में है, तो अगर आपका 10 पॉइंटर स्केल है तो इसमें 6 पॉइंट को आपका 60% ले लिया जाएगा। वैकेंसीज की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे जीटी माइंस के लिए 13 वैकेंसी है, कैटेगरी वाइज ब्रेकअप आप देख सकते हो। मैकेनिकल के लिए 5 है, इलेक्ट्रिकल के लिए 4 है, जियोलॉजी के लिए 1 है। जीटी प्रोसेस के अंडर जैसे कि मैंने आपको बोला था 3 यहाँ पे ब्रांच है, तो हर एक में एक एक वैकेंसी दिया हुआ है। एमटी मटेरियल में 5 वैकेंसी है, एमटी कॉन्ट्रैक्ट मैनेजमेंट में 1, पर्सनल वेलफेयर में 5, फिनांस में 5 और मैनेजर सर्वे के 2 पोस्ट है। इन टोटल 44 पोस्ट है यहाँ पे। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है जिस जो कि 85% वेटेज कैरी करेगा आपके फाइनल सिलेक्शन में। तो टेस्ट सिटीज यहाँ पे आप देख सकते हो। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका कैसे रहेगा, तो 85 मार्क का रहेगा, जैसे मैं पहले बोला आपको, जो कि 90 मिनट्स का आपका ड्यूरेशन होगा, जिसमें कि 10 मार्क्स आपका जीके का होगा, 10 मार्क्स आपका रीजनिंग का होगा और 10 मार्क्स जनरल इंग्लिश। ये आपका सेगमेंट 1 होगा पेपर का, और सेगमेंट 2 आपका जो होगा पेपर का, इसमें आपका सब्जेक्ट नॉलेज होगा जो कि 55 क्वेश्चंस होंगे 55 मार्क्स के लिए। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो आपका सीबीटी में होने वाला है, जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए 50% mark in each segment, segment 1 और सेगमेंट 2 में इक्वली आपको 55% मार्क, सॉरी 50% मार्क लाना है। एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी और ओबीसी के लिए 40% मार्क इन ईच सेगमेंट। साथ ही यहाँ पे 15% वेटेज जो आपका होगा वो आपका होगा किसमें, पर्सनल इंटरव्यू में होने वाला है। यहाँ पे एप्लीकेशन फी की अगर मैं बात करूं तो जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए यहाँ पे 590, रिमेनिंग ऑल कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे फीस एग्जेम्प्टेड है। अपर एज लिमिट यहाँ पे जो है ये आपका क्लोजिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन में ग्रेजुएट ट्रेनी के लिए, मैनेजमेंट ट्रेनी के लिए 30 इयर्स और 35 years for manager survey. Upper age limit government of India के द्वारा जैसे आपका है वैसा रिलैक्सेशन यहाँ पे प्रोवाइडेड है।
नेक्स्ट कंपेंसेशन डिटेल, आपका सैलरी क्या रहेगा, तो आपको ट्रेनिंग प्रोबेशन के दौरान यहाँ पे E2 ग्रेड में पोस्ट किया जाएगा, जिसका कि बेसिक पे आपका 50,000 टू 1,60,000। तो यहाँ पे आपका सैलरी नियर अबाउट 80K के आसपास बनेगा जो लोग माइंस में काम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हाउ टू अप्लाई, तो हाउ टू अप्लाई सेक्शन ये मैं आप लोगों को बोलूंगा कि ये बहुत ही डिटेल्ड में दिया हुआ है, इसको आप लोग खुद से यहाँ पे रीड करके अच्छे से फिल कर दीजिएगा। अगर बाकी कोई फिर भी आप लोगों को डाउट रहता है तो नीचे आप लोग जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, मैं डाउट को क्लियर करने का कोशिश करूंगा। और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे कि ये वीडियो आगे तक पहुंचे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले सेशन में, धन्यवाद।